नमस्कार विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम काव्य रस के अंतर्गत श्रृंगार रस का अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की कक्षा। श्रृंगार रस। श्रृंगार रस को रसराज भी कहा जाता है। श्रृंगार रस का विषय प्रेम होता है। इसमें नायक नायिका, स्त्री पुरुष, राधा कृष्ण, पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका के प्रेम का वर्णन होता है। ठीक है, श्रृंगार रस के दो भेद होते हैं या कहें कि दो प्रकार हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। वियोग श्रृंगार को विप्रलंभ श्रृंगार भी कहा जाता है। संयोग श्रृंगार कहाँ होता है? जहाँ प्रेमी और प्रेमिका के संयोग का वर्णन होता है, मिलन का वर्णन होता है। और वियोग श्रृंगार कहाँ होता है? जब प्रेम पात्र एक दूसरे से जुदा होते हैं, इसमें विरह व्याकुलता की व्यंजना होती है। यानी कि संयोग श्रृंगार वहाँ होता है जहाँ नायक व नायिका के मिलने की अवस्था का वर्णन हो, जबकि वियोग श्रृंगार में नायक और नायिका में उत्कट अनुराग होने पर भी मिलन नहीं हो पाता है। यानी कि शब्दों से ही, सॉरी, नाम से ही पता चल रहा है, संयोग यानी दोनों के संयोग का वर्णन हो, मिलन का वर्णन हो, और वियोग जहाँ दोनों की विरह का वर्णन हो, वियोग का वर्णन हो। अब देखिए श्रृंगार रस में स्थायी भाव क्या होता है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव, जैसा कि हम इससे पिछले वीडियो में भी हम पढ़ चुके हैं, श्रृंगार रस का स्थायी भाव है रति, या प्रेम कह सकते हैं रति। ठीक है, और अधिकांशतया श्रृंगार रस में विभाव क्या होते हैं? आलंबन विभाव। विभाव यानी कि कारण, आलंबन यानी कारण, है ना, किस कारण से स्थायी भाव जो है वो मन में उद्दीप्त होता है, हृदय में उद्दीप्त होता है। तो आलंबन क्या हो सकता है श्रृंगार रस में? अधिकांशतया नायक, प्रेमी, पति, कृष्ण, राम, पुरुष, या फिर नायिका, प्रेमिका, पत्नी, राधा, सीता या स्त्री। यानी कि सामान्य कहें तो नायक और नायिका होते हैं, क्या होते हैं इसमें? आलंबन होते हैं अधिकांशतया। ठीक है, इसी प्रकार से उद्दीपन विभाव, यानी कि उद्दीपन यानी कि जो उस रति स्थायी भाव को, जो इस भाव को और अधिक बढ़ाता है, ठीक है, उद्दीप्त करता है, है ना। आलंबन तो हो गया कारण, मुख्य कारण क्या होता है, ठीक है, तो वो तो नायक या नायिका हो सकते हैं। नायक को देखकर नायिका के मन में रति स्थायी भाव उद्दीप्त हो सकता है, और नायिका को देखकर नायक के मन में रति स्थायी भाव जागृत हो सकता है। तो आलंबन तो होता है नायक या नायिका, ठीक है। अब वो नायक प्रेमी, पति, कृष्ण, राम, पुरुष हो सकता है, नायिका प्रेमिका, पत्नी, राधा, स्त्री, सीता हो सकती हैं, ठीक है। अगला है उद्दीपन विभाव। उद्दीपन यानी कि जो इस, जो इस रति स्थायी भाव को और भी अधिक उद्दीप्त करता है। मन में स्थायी भाव तो जागृत हो गया है, लेकिन इसे और अधिक उद्दीप्त करने का, बढ़ा बढ़ावा देने का काम करे, है ना। तो बढ़ावा देने का काम कौन सी चीज दृश्य कर सकते हैं? देखो जैसे एकांत है, सुंदर प्राकृतिक दृश्य हैं, मधुर मधुर संगीत बज रहा है, वसंत ऋतु है, वन उपवन है, नदी किनारा है, प्रिय की चेष्टाएँ अलग अलग तरह की वो जो चेष्टाएँ करती है, इशारे तो ये सब क्या करते हैं, उस भाव को, किस भाव को, रति स्थायी भाव को बढ़ाने का कार्य करते हैं। तो ये हो गए क्या, उद्दीपन विभाव। इसी प्रकार से आश्रय आश्रय कौन सा होता, आश्रय क्या होता है, जिसके मन में रति स्थायी भाव उद्दीप्त होता है, है ना, रति स्थायी भाव जिसके हृदय में उद्दीप्त होता है ये स्थायी भाव, वह क्या है, जागृत होता है रति स्थायी भाव, वह क्या है, आश्रय है। तो आश्रय भी क्या हो सकता है, जैसे नायक भी हो सकता है, प्रेमी भी हो सकता है, सेम यही हो जाएँगे, है ना। नायक भी हो सकता है, प्रेमी, पति, कृष्ण, ये सारे के सारे क्या हो सकते हैं, आश्रय भी हो सकते हैं। नायक, प्रेमी, पति, कृष्ण, पुरुष, राम, नायिका, प्रेमिका, पत्नी, राधा, स्त्री, सीता, है ना। यानी कि नायक को देख करके अगर नायिका के मन में प्रति स्थायी भाव जागृत होता है तो यहाँ पर नायिका क्या हो जाएगी, आश्रय हो जाएगी, और नायक क्या हो जाएगा, आलंबन हो जाएगा। नायक को देख करके अगर नायिका के मन में रति स्थायी भाव जागृत होता है तो नायिका क्या हो जाएगी, आश्रय हो जाएगी, और नायक क्या हो जाएगा, आलंबन हो जाएगा। ठीक है, और यदि इसका उल्टा होता है, इसका विपरीत होता है, तो नायिका को देख करके, अगर नायिका को देख करके नायक के हृदय में रति स्थायी भाव जागृत होता है तो यहाँ पर नायक क्या हो जाएगा, आश्रय हो जाएगा, और नायिका क्या हो जाएगी, आलंबन हो जाएगी। ठीक है, जैसे अभी हम आगे उदाहरण से इसे समझ लेंगे। तो आश्रय और आलंबन में समझ में आ गया आपको। आलंबन जिसके कारण, जो मुख्य कारण होता है स्थायी भाव के जागृत होने का, स्थायी भाव के जागृत होने का जो मुख्य कारण होता है वो होता है आलंबन, और आश्रय जिसके हृदय में स्थायी भाव जागृत होता है वो होता है आश्रय। उद्दीपन जो स्थायी भाव को और भी अधिक बढ़ावा देता है वो होता है उद्दीपन। ठीक है, आगे देखते हैं अनुभाव। अब देखो संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार दो हैं, तो अनुभाव का मतलब क्या होता है, चेष्टाएं, है ना, जो आश्रय जो चेष्टाएं करता है। तो संयोग में क्या चेष्टाएं करता है, देखो जैसे मुख का खिल जाना, मधुर आलाप करना, एकटक देखना, रोमांच, आलिंगन, परस्पर दर्शन, कटाक्ष, विनोद, है ना, आदि आदि जैसे होते हैं, वो क्या होते हैं, वो अनुभाव होते हैं संयोग श्रृंगार के अंतर्गत। इसी प्रकार से वियोग श्रृंगार के अंतर्गत देखिए रुदन, विलाप, जड़ता, ये सब किस में आएंगे, अनुभाव में आएंगे। ठीक है, संयोग श्रृंगार में एक तरफ संयोग श्रृंगार में जहाँ पर मतलब एक दूसरे से मधुर आलाप करना, एक दूसरे को देखना, मनोविनोद विनोद करना, हंसी मजाक करना, है ना, एकटक देखना, ये सब होता है। तो वियोग श्रृंगार में क्या होता है, रुदन होता है, विलाप, जड़ता, है ना। और इसी प्रकार से संचारी भाव, देखिए संचारी भाव क्या होते हैं, प्राय सभी होते हैं, क्योंकि संयोग श्रृंगार में आ जाते हैं कुछ तो, कुछ तो वियोग श्रृंगार में आ जाते हैं। जैसे संयोग श्रृंगार में देखिए, जैसे हर्ष, अनुमाद, उन्माद, सॉरी हर्ष, उन्माद, औत्सुक्य, स्मृति, लज्जा, मोह, आवेग, मद, चापल्य, व्रीड़ा। और वियोग श्रृंगार में देखिए जड़ता, दीनता, निर्वेद, स्मृति, उन्माद, त्रास, व्याधि, शंका, उग्रता, ये सब किसमें आ जाएँगे? संचारी भाव वियोग श्रृंगार में आ जाएँगे, ठीक है। तो यानी कि मतलब इसमें क्या क्या होते हैं? श्रृंगार रस में स्थायी भाव क्या होता है? रति होता है, आलंबन नायक या नायिका हो सकते हैं, उद्दीपन जो स्थायी भाव को और भी अधिक बढ़ा देता है, बढ़ावा दें, तो उद्दीपन एकांत हो सकता है, सुंदर प्राकृतिक दृश्य, संगीत, नदी का किनारा, प्रिय की विभिन्न चेष्टाएँ, है ना, आश्रय नायक या नायिका हो सकते हैं, यानी कि जिसके हृदय में रति स्थायी भाव जागृत हो। अनुभाव देखो, जैसे संयोग में चेष्टाएँ, क्या अलग चेष्टाएँ होती है संयोग के समय, और वियोग के समय अलग जो होती है वो अलग तरह की क्रियाएँ होती है, ठीक है। तो अनुभाव योग में रुदन, विलाप, जड़ता जैसी क्रियाएँ होती है, तो अनुभाव में जैसे मुख का खिलना, मधुर आलाप, एकटक देखना, परस्पर दर्शन, विनोद, कटाक्ष जैसे क्रियाएँ होती है, ठीक है। और संचारी भाव स्थायी भावों के साथ कुछ क्षण के लिए जो रहता है, है ना, संचारी भाव जो क्षणिक है, स्थायी भाव तो प्रारंभ से लेकर अंत तक बना रहता है, है ना, स्थायी प्रारंभ से लेकर अंत तक बना रहना, और संचारी भाव स्थायी भावों के साथ कुछ क्षण के लिए रहता है जो क्षणिक है, जिसे हम व्यभिचारी भाव भी कहते हैं। इसमें प्राय सभी आ जाते हैं, कुछ संयोग में आ जाते हैं, कुछ वियोग श्रृंगार में आ जाते हैं। अब हम इसे उदाहरण से समझते हैं। जैसे संयोग श्रृंगार का एक उदाहरण देखिए आप। बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे बोहनी हंसे then कहे नटी जाए। यहाँ पर बतरस यानी बातों के रस के लालच में लाल की, नंदलाल की मुरली धरी लुकाई, मुरली जो है वो छुपा लेती है, गोपियाँ मुरली छुपा लेती है बातों के रस के लालच में। किससे बातें करना चाहती है वो? नंदलाल से। सोह करें, और जब वो श्री कृष्ण जो है वो मुरली मांगते हैं तो वो सौगंध खाती है, सोह करे सौगंध खाती है और कि हमने मुरली नहीं ली है, लेकिन बोहनी हंसे, लेकिन बोहों से ऐसे इशारे करती है, हंसती है, बोहों से ही इस तरह से हंसती है, इस तरह से इशारे करती है कि श्री कृष्ण को लग जाता है कि इन मुरली किसके पास है, मुरली इन्हीं के पास है। तो वो मुरली मांगते हैं, then कहे नट जाए, तो वो मुरली मांगते हैं, लेकिन वो क्या साफ साफ क्या कर देती है, नट जाती है, साफ साफ मुकर जाती है, मना कर देती है कि हमारे पास कोई मुरली नहीं है। तो यहाँ पर गोपियों का जो कृष्ण के प्रति प्रेम है, है ना, वो उजागर हुआ है। संयोग श्रृंगार का ये उदाहरण है जिसमें स्थायी भाव क्या है, रति है। अब आश्रय क्या है इसमें? आश्रय इसमें है गोपियां। क्यों? क्योंकि गोपियों के हृदय में श्री कृष्ण को लेकर कौन सा स्थायी भाव है? रति स्थायी भाव है। तो यहाँ पर आश्रय, रति स्थायी भाव का आश्रय कौन हो गया? गोपियां हो गई। तो गोपियां आश्रय हो गया क्योंकि रति स्थायी भाव किसके हृदय में जागृत है? गोपियों के हृदय में। और उसका आलंबन कौन है? इस स्थायी भाव का कारण कौन है? श्री कृष्ण। तो श्री कृष्ण क्या हो गए? आलंबन हो गए। उद्दीपन यानी कि जो इस स्थायी भाव को और भी अधिक बढ़ावा दे रही है। तो देखो श्री कृष्ण का रूप सौंदर्य है, उनकी विभिन्न चेष्टाएं, ये सब और भी अधिक क्या करती है? गोपियों के हृदय में रति स्थायी भाव को और भी अधिक, प्रेम को और भी अधिक बढ़ा देती है, श्री कृष्ण के प्रति प्रेम को और भी अधिक बढ़ा देती है, उद्दीप्त कर देती है, बढ़ा देती है श्री कृष्ण का रूप सौंदर्य और उनकी विभिन्न चेष्टाएं। तो ये क्या हो गया? उद्दीपन विभाव।
और अनुभाव क्या क्या क्रियाकलाप करती है गोपियाँ? जैसे मुरली को छुपा देना, है ना? मुरली, गोपियों के क्रियाकलाप जो है वो अनुभाव के अंतर्गत आएँगे। जैसे मुरली को छुपा देना, सौगंध खाना, बोहों से इशारे करना, तो इस तरह से, और मांगने पर नट जाना, तो ये सारे जो क्रियाकलाप हैं वो अनुभाव के अंतर्गत आएँगे। और संचारी भाव है, हर्ष है, चापल्य है, चंचलता है, यानी ठीक है। तो ये हो गया संयोग श्रृंगार का एक उत्कृष्ट उदाहरण। ठीक है, अब है श्री राम को देखकर सीता के प्रेम का वर्णन है। तो ये देखिए श्री राम को जब सीता जी माता ने देखा तो उन दोनों की सीता की श्री राम को देखकर सीता के प्रेम का वर्णन है, यानी कि यहाँ पर सीता के मन में प्रेम उत्पन्न हुआ है। ठीक है, यहाँ पर श्री राम को देख करके सीता के मन में प्रेम उत्पन्न हुआ है, तो सीता क्या हो जाएँगी? आश्रय हो जाएँगी। ठीक है, आश्रय हो जाएँगी सीता, और प्रेम स्थायी भाव है, तो जो किसके मन में उत्पन्न हुआ है? सीता के हृदय में। तो सीता क्या हो जाएँगी? आश्रय। और श्री राम को देखकर हुआ है तो श्री राम क्या हो जाएँगे? आलंबन, आलंबन। ठीक है, और अब देखिए इसको करते हैं हम। देखन मिस मृग विहंग तरु, फिरती बहोरी बहोरी, निरख निरखी रघुवीर छवि, बाढ़ी प्रीति न थोरी। देखी रूप लोचन ललचाने, हरखे जनु निज निधि पहचाने। थकी नयन रघुपति छवि देखी, पलकन हूँ पर हरि निमेखी। अधिक स्नेह देह भई भोरी, सरद ससी ही जनु चितव चकोरी। लोचन मग राम ही उर आना, दिन ही पलक कपाट सयानी। ये रामचरितमानस की चौपाई है, जिसमें देखिए श्री राम को देखकर सीता के प्रेम का वर्णन है। देखन मिस मृग विहंग तरु, फिरती बहोरी बहोरी, निरखी निरख निरख निरखी रघुवीर छवि, बाढ़ी प्रीति न थोरी। मतलब मृग पक्षी और वृक्षों को देखने के बहाने, मृग विहंग तरु और वृक्षों को मिस मतलब बहाने, देखने के बहाने सीता जी बार बार घूम जाती हैं। फिरती बहोरी बहोरी, बार बार फिरती हैं, बार बार घूम जाती हैं। निरख निरखी रघुवीर छवि, और रघुवीर की छवि को देखकर श्री राम की छवि को निरख निरख कर बाढ़ी प्रीति न थोरी, यानी कि उनकी प्रीति जो है, यानी श्री कृष्ण की, सॉरी श्री राम की छवि को देख करके सीता जी की जो प्रीति है वो बढ़ ही रही है, न थोड़ी कम नहीं हो रही है। श्री राम को देख करके उनकी छवि को निरख निरख कर देख देख कर उनका प्रेम, उनका प्रेम कम नहीं बढ़ ही रहा है। ठीक है, देखी रूप लोचन ललचाने, हरखे जनु निज निधि पहचाने। उनके रूप को देख करके, श्री राम के रूप को देख करके नेत्र ललचा उठे हैं। सीता जी के नेत्र जो हैं वो ललचा उठे हैं, और अधिक उनको, उनके रूप को देखने के लिए देखी रूप लोचन ललचाने, उनके रूप को देख करके माँ सीता, सीता माता के जो नेत्र हैं वो ललचा उठे हैं। हरखे जनु निज निधि पहचाने, वे नेत्र ऐसे प्रसन्न हो गए हैं मानो उन्हें अपना खजाना पहचान लिया हो। हरखे, हरखे मतलब प्रसन्न हो गए हैं, जनु मतलब मानो, मानो अपना पहचान खजाना, निधि खजाना पहचान लिया हो।
थके नयन रघुपति छवि देखी, रघुपति की छवि देख करके नेत्र निश्चल हो गए हैं, थक गए हैं, निश्चल हो गए हैं। पलकों ने भी झपकना बंद कर दिया है। पलकन हूँ पर हरि निमेखी, पर हरि मतलब छोड़ दिया है, निमेखी मतलब झपकना, पलकों ने भी झपकना छोड़ दिया है। अधिक स्नेह देह भई भूरी, अधिक स्नेह के कारण शरीर जो है वो बेकाबू हो गया है, विहल हो गया है। शरद शशि ही जनु चितव चकोरी, वह दृश्य ऐसा था मानो शरद ऋतु के चंद्रमा को चकोरी देख रही हो और बिल्कुल बेसुध होकर के, बिल्कुल बेकाबू होकर के शरद शशि ही शरद ऋतु के चंद्रमा को जनु मतलब मानो चितव चकोरी, मानो चकोरी जो है वो देख रही हो। ऐसी स्थिति जो है उस दृश्य को देख करके, जिस तरह से सीता माता जो है वो श्री राम को देख रही थी, वह दृश्य ऐसा लग रहा था मानो शरद ऋतु के चंद्रमा को चकोरी जो है वो बेसुध हुई देख रही हो। लोचन मग राम ही उर आना, लोचन मग, लोचन मतलब नेत्रों के रास्ते से श्री राम जी को हृदय में लाकर, लोचन मग राम ही श्री राम जी को हृदय में लाकर दिन्हे पलक कपाट सयानी, उन चतुर सयानी, चतुर सयानी, सयानी शिरोमणि, चतुर शिरोमणि सीता जी ने पलकों के किवाड़ लगा लिए, पलकों को किवाड़ बंद कर लिए, यानी अपने नेत्र मूंद लिए, श्री राम की छवि को अपने नेत्रों में बंद कर लिया और उन्हीं का ध्यान करने लगी। तो ये इस प्रकार से सीता के प्रेम का वर्णन हुआ है श्री राम को देख करके कि वो श्री रामचरितमानस से है ये चौपाई ली गई। और इसमें देखिए मतलब कि बहाने मृग विहंग तरु, कृष्ण जो माता माता सीता है वो इनके बहाने मृग पक्षी और वृक्षों को देखने के बहाने सीता जी बार बार घूम जाती हैं और राम की छवि को निरख निरख कर देख देख कर उनका प्रेम बाढ़ी यानी बढ़ ही रहा है, कम नहीं हो रहा है। उनके रूप को देखकर नेत्र ललचा उठे, वे ऐसे प्रसन्न हुए मानो उन्होंने अपना खजाना पहचान लिया। श्री रघुनाथ की छवि देखकर नेत्र निश्चल हो गए, पलकों ने भी झपकना यानी गिरना छोड़ दिया। अधिक स्नेह के कारण शरीर बेकाबू हो गया। वह दृश्य ऐसा था मानो शरद ऋतु के चंद्रमा को चकोरी बेसुध होकर देख रही हो। नेत्रों के रास्ते श्री राम जी को हृदय में लाकर चतुर शिरोमणि सयानी जानकी जी ने पलकों के किवाड़ लगा लिए और अपनी यानी कि अपने नेत्र मूंद लिए और श्री राम की छवि को अपने नेत्रों में सदैव के लिए बंद कर लिया। तो ये पता चल रहा है कि ये संयोग श्रृंगार का उदाहरण है। राम और सीता के मिलन प्रथम जब जब वो उनका मिलना हुआ था तब का ये है। और श्री राम को देखकर सीता के हृदय में प्रेम जो था वो उत्पन्न हो गया था, प्रेम जागृत हो गया था। तो यहाँ पर संयोग श्रृंगार है और स्थायी भाव इसका क्या हो जाएगा, रति हो जाएगा, है ना। और ये रति स्थायी भाव किसमें, किसके हृदय में जागृत हुआ है, सीता जी के हृदय में जागृत हुआ है। तो आश्रय क्या हो जाएगा, सीता माता। और आलंबन राम हो जाएंगे, क्योंकि राम के कारण जो है वो राम की, राम आलंबन है क्योंकि राम के कारण रति स्थायी भाव सीता सीता के हृदय में जागृत हुआ है। और उद्दीपन का काम क्या कर रही है? वाटिका, है ना? वहाँ पर सुंदर सुंदर फूल लगे हुए हैं और ये सब जो है वो जो स्थायी भाव को और भी अधिक क्या कर रही हैं? उद्दीप्त कर रही हैं स्थायी भाव को। तो ये उद्दीपन हो गई। और आसपास का वातावरण, वाटिका, फूल, पौधे जो भी हैं वहाँ पे। अनुभाव देखो, यानी कि सीता की क्रियाएं, सीता जी की क्रियाएं, स्तंभ, देह का विहल हो जाना, है ना, देह का बेकाबू हो जाना, अधिक स्नेह के कारण शरीर विहल हो गया, बेकाबू हो, हो गया था। और स्तंभ, नेत्रों का एक टक देखना, वो लगातार बार बार एक ही नेत्रों से पलक, बिना पलक झपकाए, पलकों ने गिरना बंद कर दिया, बिना पलक झपकाए वो श्री राम को देख रही थी। उनका थक जाना, नेत्रों का थक जाना, उनके नेत्र भी उनको देखते देखते थक गए थे ना, निश्चल हो गए थे। तो ये सब क्या हो गए, सीता जी की जो क्रियाएं थी वो किसके अंतर्गत आएगी, अनुभाव के अंतर्गत आएंगी। आश्रय की चेष्टाएं, आश्रय की क्रियाएं अनुभाव के अंतर्गत आती हैं। तो आश्रय की क्रियाएं यानी सीता माता, सीता जी की क्रियाएं, तो देह का विहल हो जाना यानी बेकाबू हो जाना, नेत्रों का एकटक देखना, उन नेत्रों का थक जाना, निश्चल हो जाना, है ना। और संचारी भाव देखिए, हर्ष, जड़ता और मोह है। ठीक है, इसी प्रकार से अन्य उदाहरण भी हम ले सकते हैं, जैसे राम को रूप निहारती जानकी, कंकण के नग की परछाई, जाते सबे सुधि भूली रही, कर टेकी रही पलटारत नाही। ना, ये भी संयोग श्रृंगार का उदाहरण है। अब वियोग श्रृंगार का उदाहरण देखते हैं। निसी दिन बरसत नैन हमारे, सदा रहत पावस ऋतु हम पर, जब से श्याम सिधारे। तो यहाँ पर गोपियाँ जो है वो श्री कृष्ण के चले जाने पर वियोग, उनके विरह को झेल रही है, विरह में है। तो यहाँ पर कौन सा श्रृंगार हो गया, वियोग श्रृंगार का ये उदाहरण हो गया। निस दिन बरसत नैन हमारे, सदा रहत पावस ऋतु हम पर, जब से श्याम सिधारे। जब से श्याम चले गए हैं तब से निरंतर हमारे नेत्र जो है वो बरस रहे हैं, यानी नेत्रों से क्या निक-, आंसू निकल रहे हैं। स्थायी भाव इसमें क्या हो जाएगा, रति, संचारी भाव, उग्रता, संत्रास, है ना। आलंबन, सबसे पहले आश्रय देखो, किसके हृदय में जो स्थायी भाव जागृत हुआ है, रति स्थायी भाव जागृत हुआ है, गोपियों के हृदय में, तो गोपियां क्या हो जाएंगी, आश्रय हो जाएगी। ठीक है, आलंबन किसके कारण, कारण क्या है, कृष्ण का वियोग, कृष्ण का वियोग ही तो है, कृष्ण चला चले गए हैं उनको छोड़ करके, तो कृष्ण का वियोग क्या हो जाएगा, आलंबन हो जाएंगे। और अनुभाव, अनुभाव में क्या आ जाएगी, अनुभाव में आश्रय की चेष्टा, आश्रय की क्रियाएं, तो आश्रय की क्रियाएं यानी गोपियां क्या कर रही हैं उनके वियोग में, रो रही हैं, निस दिन बरसत नैन हमारे, गोपियां जो है वो रो रही हैं, तो ये आश्रय की जो चेष्ट क्रियाएं हैं वो किस में आएंगी, अनुभाव में आएंगी, तो अश्रु अनुभाव में आएंगे। इसी प्रकार से उद्दीपन, उद्दीपन और अधिक बढ़ा रहा है, यानी कि रति स्थायी भाव को जो और भी अधिक जागृत कर रहा है, उसके वियोग को, श्री कृष्ण के वियोग को और भी अधिक जो बढ़ा रहा है, वो क्या हो जाएगा, गोकुल की स्मृतियां, है ना, पावस ऋतु आदि सभी जो है वो किसमें आ जाएंगे, उद्दीपन में आ जाएंगे, उद्दीपन विभाव के अंतर्गत आएंगे। इसी प्रकार से एक देखिए, अति मलिन वृकभानु कुमारी, अधमुख रहित उर्द नहीं चितवती, जो जो गत हारे थकित जुआरी। अति मलिन वृख भानु कुमारी, अधमुख रहित उर्द नहीं चितवती, जो गत हारे थकित जुआरी। छूटे चिकुर बदन कुम्हिलानो, जो नलिनी हिमकर की मारी। यहाँ पर कृष्ण के विरह में वृषभानु की पुत्री यानी कि राधा वियोग जो है वियोग वियोग झेल रही है, वियोग पीड़ा झेल रही है। श्री कृष्ण चले गए हैं उनको छोड़ करके, तो उसी प्रसंग का यहाँ पे वर्णन है। श्री कृष्ण का वियोग, श्री कृष्ण का वियोग झेल रही हैं राधा जी, तो यहाँ पर वियोग श्रृंगार होगा। तो देखिए, अति मलिन वृषभानु कुमारी, वृषभानु कुमारी यानी कि वृषभानु की पुत्री कौन थी? राधा। अत्यंत उदास और व्यथित हैं। किसके वियोग में? कृष्ण के विरह में, अधमुख रहित। वे सदैव अपना मुख नीचे किए रहती, बैठी रहती हैं, नीचे किए रहती हैं, नीचे किए रहती हैं। उर्द नहीं चितवती, ऊपर की ओर तनिक भी नहीं देखती है, यानी सदैव श्री कृष्ण के ही ख्यालों में खोई रहती है। जो गत हारे थकित जुआरी, उनकी स्थिति ऐसी लगती है कि जैसे कोई जुए में अपनी संपत्ति ही हार बैठा हो। जो गत हारे थकित जुआरी, जिस प्रकार से कोई जुआरी जो है वो अपनी संपत्ति को, समस्त संपत्ति को जुए में हार बैठा हो। इस तरह से छूटे चिकुर बदन कुमलानो, उनके बाल बिखरे हुए हैं, मुख कुमला गया है और उनकी स्थिति उस कमलिनी के समान हो गई है जो हिमपात में झुलस गई हो। हिमकर की मारी जो नलिनी, कमलिनी हिमकर की मारी, उनकी स्थिति ऐसी हो गई है मानो कोई कमलिनी के समान हो गई है जो हिमपात में झुलस गई हो या फिर हिमपात में मारी गई हो, कुमला गई हो, समाप्त हो गई हो। कृष्ण यानी कि राधा की स्थिति भी श्री कृष्ण के वियोग में कैसी हो गई थी? उसी नलिनी के समान हो गई थी, उस कमलिनी के समान हो गई थी जो हिमपात में झुलस गई हो, बर्फबारी में झुलस गई हो, कुमला गई हो। उसी प्रकार से श्री कृष्ण के वियोग में, श्री कृष्ण के विरह में राधा जी भी उसी तरह से कुमला गई। तो यहाँ पे साफ पता चल रहा है, स्पष्ट पता चल रहा है कि यह जो है वो वियोग श्रृंगार का उदाहरण है, क्योंकि राधा और कृष्ण में प्रेम तो है, प्रेमी प्रेमिका तो हैं, लेकिन दोनों के दोनों में वियोग हैं, दोनों का मिलन नहीं है बल्कि दोनों का वियोग है, विरह है। तो इसमें स्थायी भाव क्या हो जाएगा? रति, आश्रय राधा, राधा की ही, राधा ही तो है जिसमें श्री कृष्ण का वियोग झेल रही है। और आलंबन क्या हो जाएगा? कृष्ण, कृष्ण के से ही प्रेम करती थी राधा, तो कृष्ण आलंबन हो गए और प्रेम राधा के हृदय में था तो आश्रय राधा हो गई। अनुभाव, अनुभाव देखो राधा की क्या चेष्टाएं थी, वियोग में क्या क्या कर रही थी वो, अधोमुख रहना, सदैव नीचे मुख रखा रखा रखना, अन्यत्र नहीं देखना, मुख का कमला जाना, बालों का बिख, बिखरा हुआ होना, है ना। और संचारी भाव इसमें क्या हो जाएंगे? ग्लानि, चिंता, दैन्य, स्मृति। तो इस तरह से ये जो है वो वियोग श्रृंगार का एक उत्कृष्ट उदाहरण है।
और भी जैसे मान लो, आंखड़ियाँ झाई पड़ी, पंथ निहारी निहारी, जीभणियाँ छाला पड़िया, नाम पुकारी पुकारी। यानी कि संयोग श्रृंगार वहाँ होता है जहाँ दोनों के संयोग का वर्णन हो, मिलन का वर्णन हो, और वियोग श्रृंगार वहाँ होता है जहाँ नायक नायिका के परस्पर विरह का वर्णन हो, वियोग का वर्णन हो। तो ये हमारा पूरा होता है संयोग श्रृंगार। आज के लिए बस इतना ही। आपने मेरी कक्षा को मनोयोग पूर्वक सुना, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद।